आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हम सभी के फेवरेट gulab jamun ki recipe. इन्हें आज हम बनाएंगे readymade premix से। बहुत ही सॉफ्ट और रसीले बनते हैं, बट अक्सर क्या होता है ना, कुछ लोगों के gulab jamun बहुत ही हार्ड बनते हैं, अंदर गुठली रह जाती है, उसमें रस नहीं जाता है, या फिर इतने सॉफ्ट होते हैं कि चाशनी में जाके घुलने लग जाते हैं या ऑयल में फट जाते हैं। अब ये देखिए, मैं आपको कटा हुआ gulab jamun दिखा रही हूँ, इसके अंदर तक रस गया हुआ है। तो रेसिपी पूरे परफेक्ट मेजरमेंट और टिप्स के साथ शेयर करूँगी, बिना स्किप किए पूरा देखिए। सबसे पहले बनाएंगे चाशनी। तो इसके लिए कढ़ाई में डालेंगे तीन कप चीनी, 250 एम एल का ये कप है और वज़न से ये चीनी है 600 ग्राम। जैसे पैकेट के पीछे लिखा हुआ है उतनी ही मैं आज शुगर सिरप बना रही हूँ, चाशनी। और इसमें अब हम डालेंगे पौने तीन कप पानी, यानी दो कप और three fourth cup. Total 640 M L हमने इसमें पानी ऐड करना है। ये देखिए पूरा पानी मैंने इसमें डाल दिया। ये लास्ट कप जो है ये तीन चौथाई कप है, एक कप से थोड़ा कम। तो ये है 640 एम एल पानी। अब हाई फ्लेम पे पहले चीनी को घुलने देंगे और जब चीनी घुल जाए तो इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक हमने बॉयल करना है। दो इलायची फ्लेवर के लिए खोल कर डाल देंगे, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। थोड़े से केसर के धागे डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं, जिससे चीनी क्रिस्टलाइज ना हो। थोड़े से फ्लेवर के लिए मैं पाँच छः ड्रॉप्स इसमें रोज़ एसेंस डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब ये देखिए पाँच मिनट बाद एक बार चेक कर लेते हैं फिंगर्स में। ये देखिए एकदम ऑयल जैसा फील हो रहा है, चिपचिपी सी चाशनी बनकर तैयार है। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ढककर साइड में रख देंगे। अब हम बनाएंगे gulab jamun का डो। तो इसे आज हम Gits readymade premix से बना रहे हैं। 200 ग्राम का पैकेट है और इससे 40 gulab jamun बन जाते हैं। ये हर जगह इजीली अवेलेबल होता है, इसलिए मैं ले रही हूँ, नहीं तो आप कोई भी readymade premix ले सकते हैं। तो इसे पहले कट कर लेते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये कोई पेड प्रमोशन या स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। मैं आज ये प्रीमिक्स से इसलिए बता रही हूँ कि इससे भी कई बार कई लोगों के gulab jamun ना अच्छे नहीं बनते हैं। पहले इसे मेजर कर लेते हैं। ये 200 ग्राम का पैकेट है और ये 250 एम एल के कप में मैंने ये पूरा अच्छे से स्पून से लेवल करके एक कप भर लिया। तो इसे हम डाल लेते हैं। ये एक कप है। मैं आपको मेजर करके इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि ये कितना है। अगर आप 500 ग्राम के पैकेट से बना रहे हैं तो आप हाफ भी बना सकते हैं, 200 ग्राम भी बना सकते हैं। तो ये डेढ़ कप आप इस तरह से मेजर कर सकते हैं। तो ये टोटल जो 200 ग्राम का प्रीमिक्स है ये आधा कप और आ गया इसमें, थोड़ा सा लेवल कर लेते हैं। तो ये टोटल है डेढ़ कप।
इसे भी हम बोल में डाल देते हैं। अब इसमें अगर कोई गुठली वगैरह हो तो आप क्या करें, स्पून से इस तरह से तोड़ लें या फिर इसे छान लें। अब इसे नीड करने के लिए या पानी ले लें या दूध ले लें। तो ये आधा कप मैंने रूम टेम्परेचर पे दूध लिया है, ना ठंडा है ना गर्म, ये उबला हुआ दूध है। और थोड़ा थोड़ा करके ना इसका हमने अब एक सॉफ्ट सा डो बनाना है। बहुत ही सॉफ्ट मतलब स्टिकी सा डो होना चाहिए वो। अगर ज़रा भी आपका डो हार्ड होगा तो गुलाब जामुन भी हार्ड बनेंगे और उसमें क्रैक्स आएंगे, जो फ्राई करते वक्त क्रैक्स, माइनर से क्रैक भी ना बड़े हो जाते हैं। ये देखिए, आप स्पून की जगह फिंगर की टिप से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। ये सारा दूध मैंने इसमें ऐड कर दिया। पैकेट में लिखा है कि इसमें 120 ml दूध ऐड करना है, तो ये मैंने हाफ कप लिया था 125 ml का। ये देखिए, अब ये काफ़ी स्टिकी सा डो बन गया है। इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। 10 मिनट में ना ये थोड़ा सा इस तरह से ड्राई हो जाता है। ये देखिए, अब ये चिपक भी नहीं रहा है, तो स्पून को हम साफ़ करके साइड में रख देंगे। अगर अभी ये आपको डो थोड़ा सा भी हार्ड लगे ना तो आप इसमें एक से दो चम्मच ऐड कर सकते हैं। इसे थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। हमने इसमें नीड नहीं किया है, बस थोड़ा सा इकट्ठा किया है। नीड करने से इसके अंदर जो मैदा होता है ना वो ग्लूटन डेवलप कर लेगा और आपके गुलाब जामुन हार्ड बनेंगे। अब छोटा छोटा पोर्शन लेंगे और अगर इक्वल साइज़ के बनाने हैं तो वन टीस्पून में इस तरह से फिल करके देख लें। अब क्या करेंगे, ये देखिए हाथों के बीच में इस तरह से रोल करके देखेंगे। अगर इसमें क्रैक आ रहा हो तो आप इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड कर लें। ये देखिए, और डो को हमने बिल्कुल भी ज़ोर से नीड नहीं करना है, नहीं तो गुलाब जामुन हार्ड बनेंगे, रबड़ी बनेंगे। इसी तरह से हम सारे बॉल्स रेडी कर लेंगे। ये देखिए, छोटा छोटा सा पोर्शन लेंगे और अगर आपको लगता है कि एक साइज़ के बनाएं तो आप इस तरह से स्पून में फिल करके ले सकते हैं। ये देखिए, अब ये देखिए हाथों के बीच में इस तरह से रोल कर रहे हैं और एकदम क्रैक फ्री सा बॉल बन जा रहा है। ये देखिए, अगर आपका डो ज़रा भी हार्ड होगा तो गुलाब जामुन भी हार्ड बनेंगे। बिल्कुल रुई जैसा सॉफ्ट होना चाहिए ये डो। अब हम आधे बना लेंगे और बाकी के डो को हम ढक कर रख देंगे ताकि ये ड्राई ना हो। जब तक हम दूसरे फ्राई करेंगे तब तक और बॉल बना लेंगे। अब ऑयल गरम करेंगे, इसमें एक छोटा सा बॉल चेक करेंगे, हल्के हल्के बबल्स आने चाहिए। हल्के गरम तेल में ये जो बना के रखी है ना हमने बॉल्स, ये फ्राई करेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। ये देखिए तेल का टेम्परेचर आप देख लीजिए, हल्के हल्के से बबल्स आने चाहिए। अगर हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे ना बहुत ज़्यादा गर्म तेल में तो ये एकदम से डार्क हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। जब आप चाशनी में डालेंगे तो उनकी स्किन निकल जाएगी और अंदर से हार्ड होंगे।
इस तरह से स्पून से ऑयल को हिलाते रहेंगे और कढ़ाई में हमने इतना ऑयल लेना है कि ये gulab jamun अच्छे से डिप हो जाएं। ये देखिए, इन्हें थोड़ा सा इस तरह से हिलाएंगे ताकि सभी पर इवन कलर आए। ये देखिए, हल्के से ब्राउन कलर पे आज मैं फ्राई कर रही हूँ। ज़्यादा डार्क कलर पे जो मेरे बच्चे हैं वो पसंद नहीं करते हैं। मैंने खोया gulab jamun काले वाले बनाए थे, काला gulab jamun तो उन्हें वो पसंद नहीं है। तो आज मैं हल्के से, ये देखिए, हल्का ब्राउन कलर जब आ जाए तो इन्हें गरम चाशनी में डिप करेंगे। अगर चाशनी ठंडी हो गई है तो उसे थोड़ा गरम कर लें। बहुत खौलती हुई गरम नहीं है, पर ये अच्छे से गरम चाशनी में हम इस तरह से बैच वाइज फ्राई करते जाएंगे और डिप करते जाएंगे। ये देखिए, इस तरह से क्या होगा, इनके अंदर अच्छे से रस भर जाएगा। तो इसे ढककर छोड़ देंगे, बाकी के बैचेस भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, दो बैचेस मेरे रेडी हैं। इन्हें मैं आपको दो घंटे बाद दिखा रही हूँ। वैसे इनमें एक घंटे बाद ही अच्छे से चाशनी एब्जॉर्ब हो जाती है। बहुत ही सॉफ्ट और रसीले बने हैं। ये देखिए, थोड़े से बादाम की कतरन या पिस्ते से आप इन्हें गार्निश करें, खाने में बहुत ही TASTY होते हैं। उम्मीद है आपको ये gulab jamun ki recipe पसंद आई होगी। पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें, कमेंट्स में लिखकर बताएं। अब मैं आपको इसे काट के दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसे बने हैं। ये देखिए, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, अंदर तक इनके चाशनी गई है। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।